जय हिंद, welcome you all to Mission Competition. मैं हूं राहुल और आप सभी का स्वागत करता हूं। तो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Edu teria practice set series है 67 bpsc के लिए हमने सारा कंप्लीट करवा दिया है। 15 का 15 उसमें Practice Set कंप्लीट हो चुका है। अगर आपने नहीं देखा अनटिल अनलेस आप जाके देख सकते हैं। नीचे Edu teria 67 bpsc का पूरा प्लेलिस्ट दे दिया गया, आप जाके सब देख सकते हैं। हमने Edu teria से पहले हमारे चैनल पे चल रहा था Dr Rajnesh Kumar जो आईएएस है उनके द्वारा ये Practice Set निकाला गया है। तो इस बुक में से हमने 4 Practice Set कंप्लीट करवा दिया है। देखिए आपको नीचे लिंक उन चारों Practice Set का दिख रहा होगा, अगर आपने नहीं देखा आप देख सकते हैं। आज से हम ये बुक दोबारा से कंटिन्यू कर रहे हैं। सेट नंबर 5 में आपके सामने लेके आया हूँ और इसका कट ऑफ होगा 105 नंबर, ठीक है। और यही मौका है, चूँकि अभी डेट थोड़ा सा बढ़ गया है तो रिवीजन करिए, जितने भी फैक्ट्स हैं उनको अच्छे से पढ़िए और बुक्स को एक बार फिर से अच्छे से पढ़ लीजिए। यही मौका है क्योंकि शायद 67वीं में इस बार आपका रिजल्ट पक्का हो जाए, ठीक है। चलिए बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, देखिए 67th bpsc के लिए हमारे चैनल पे फिर से ग्रुप ओपन कर दिए गए हैं, जिसमें आपको Practice Set जो है सारे के सारे वहाँ अवेलेबल करवाए जाएंगे, जो पेड कोचिंग क्लासेस होते हैं, drishti, आस्था, perfection, इन सब जैसे। अभी चैनल देखिए ग्रुप में 30 के आसपास, 30 प्लस या इसके आसपास इतने पीडीएफ वहाँ पे अपलोड कर दिए गए, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं और सारे Practice Set आप प्रिंट आउट निकाल के लगा भी सकते हैं। जस्ट 151 रुपीज़ में आप वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं और ये 67 bpsc तक लाइव रहेगा और अभी आने वाले टाइम में इसमें और भी पीडीएफ अपलोड करवाया जाएगा। हमारा जो बिहार स्पेशल रहेगा इसका वही क्राइटेरिया रहेगा, 1700 एमसीक्यू आपको प्राप्त होगा, जिसमें 700 जो है Current Affairs से क्वेश्चन होंगे, ठीक है, बिहार स्पेशल Current Affairs, और 1000 बिहार स्पेशल एमसीक्यूज होंगे जो कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी सब मिला के होंगे। अगर आपको ग्रुप में ज्वाइन होना है या पीडीएफ लेना है, कुछ भी करना है, इस नंबर के ऊपर आप लोग पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजेंगे। पेमेंट जो है आप लोग पेटीएम, गूगल पे, फ़ोनपे किसी भी माध्यम से कर सकते हैं। बहुत से बच्चों को दिक्कत होता है, वो नहीं चाहते हैं ग्रुप में ऐड होना, तो इंडिविजुअल भी ले सकते हैं। इस वाले पिक्चर का आप लोग स्क्रीनशॉट अभी का भी ले लीजिए। जितने यहाँ पे प्राइसेस लिखे गए हैं, जितना यहाँ पे सेट्स लिखे गए हैं, वो सब आपको मिल जाएगा। बस स्क्रीनशॉट लीजिए, इस हिसाब से आप पेमेंट कर दीजिए, ठीक है। और आपको उसी प्रोसीजर को फॉलो करना है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज देना व्हाट्सएप के ऊपर, आपको सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ से आता है हमारा मॉडल सेट नंबर 5 और यहाँ से हमारा पहले ही बिहार स्पेशल क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 बोल रहा है, हाल ही में बिहार में कौन सा जिला में राज्य का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क विकसित करने की घोषणा की गई है? देखिए ये घोषणा करी गई है गया के अंदर में, ठीक है। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 1000 एकड़ का जो है ये लगभग प्रोजेक्ट है, ध्यान रखिएगा, इंडस्ट्रियल पार्क जो बन रहा है। नंबर 2, किस किसी तिथि के बाद राज्य में सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्णतः प्रतिबंध लग जाएगा, किस डेट के बाद? देखिए गाइज, ये जो है ना फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर, यानी कि परसों से, ठीक है ना, परसों से बिल्कुल पूर्णतः राज्य में बैन लग चुका है सिंगल यूज प्लास्टिक के ऊपर। नेक्स्ट देखते हैं नंबर थर्टीन, सॉरी नंबर 3, बिहार के किस चिकित्सा को, चिकित्सक को हाल ही में लॉस वेगास में आयोजित वैश्विक सम्मेलन international forum for advance in health care में टॉप हंड्रेड वैश्विक हेल्थ केयर दिग्गजों में शामिल किया गया है? गाइस ये शामिल किया गया है डॉक्टर नचिकेता सिन्हा को। सी हमारा यहाँ सही हो जाता है। नंबर चार देखते हैं, बिहार महिला आयोग की अध्यक्षा कौन है? तो बिहार महिला आयोग की अध्यक्षा की अगर हम बात करें तो बिहार महिला आयोग अभी भंग हो रखा है, इसका कोई अध्यक्ष ही नहीं है, मतलब आयोग ही भंग है तो अध्यक्षा कैसे कोई हो जाएगा, तो हमारा ई वाला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पाँच नंबर, पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? पटना उच्च न्यायालय के जो करेंट टाइम में जो मुख्य न्यायाधीश है वो है जस्टिस संजय करोल। डी वाला करेक्ट हो जाएगा। ये 11 नवंबर 2019 को बिहार के राज्यपाल फागू सिंह चौहान के द्वारा इनको शपथ दिलवाया गया था। नंबर छः देखते हैं, वर्ष 2019-20 में बिहार का प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद स्थिर मूल्य पर कितना है? तो ये स्थिर मूल्य पे देखिए गाइस चौंतीस हज़ार चार सौ तेरह रुपये है, तो ए यहाँ हमारा सही हो जाता है। नंबर सात, मार्च 2020 में बिहार राज्य में कुल विद्युत उत्पादन क्षमता थी कितनी? तो कुल विद्युत उत्पादन क्षमता मार्च में बिहार में जो है देखिए छः हज़ार तिहत्तर मेगावाट के आसपास थी, तो सी वाला यहाँ सही होगा। नंबर आठ देख लेते हैं, बिहार में अधिष्ठापित विद्युत क्षमता का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका जो मुख्य स्रोत की बात करें वो देखिए ताप विद्युत हो जाएगा, तो बी वाला एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाता है। नंबर नाइन देखते हैं, वर्ष 2017-18 में बिहार का सबसे कम प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद वाले चार जिले का क्रम बढ़ते क्रम में बताना है। तो चार जिले जो हो जाएंगे देखिए शिवहर, अररिया, किशनगंज और नवादा हो जाएगा, सी वाला सही होगा। नंबर दस देखते हैं, हरहा नदी घाटी या दून घाटी की लंबाई क्या है? तो इसकी लंबाई की बात करें देखिए गाइज 24 किलोमीटर्स हो जाएगा, बी सही होगा। नंबर 11, बिहार एवं उत्तर प्रदेश राज्य की संयुक्त सिंचाई परियोजना कौन सी है? तो इसकी संयुक्त सिंचाई परियोजना जो है बिहार और यूपी की वो है गंडक परियोजना, डी सही हो जाता है हमारा। ठीक, नंबर ट्वेल्व देखते हैं, देखिए भीखना टोडी दर्रे में, दर्रे के मध्य में कौन सी नदी गुजरती है? देखिए इस दर्रे के मध्य से जो नदी गुजरती है उसकी बात करें तो हरहा नदी गुजरती है। ठीक है, ए वाला यहाँ पे सही हो जाएगा हमारा। नंबर थर्टीन, सोमेश्वर की पहाड़ी से निकलने वाली नदी कौन सी है? देखिए सोमेश्वर की पहाड़ी से जो नदी निकलती है वो है बूढ़ी गंडक, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इसको। ठीक है, और ये जो है ना बूढ़ी गंडक हिमालय से निकलने वाली गंगा की सहायक नदियों में सबसे लंबी नदी है। सबसे लंबी मतलब सहायक नदियों में सबसे लंबी है और उत्तर की सबसे तेज जलधारा वाली ये नदी भी है, ध्यान रखिए इसको। फोर्टीन नंबर देखते हैं, वर्ष 2020 के विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण में कितने विधानसभा सीटों पर चुनाव हुआ था? तो देखिए अगर हम बात करें तो टोटल इकहत्तर सीटों पर चुनाव हुआ है। 28 अक्टूबर 2020 को इसका मतदान हुआ था, है ना।
पंद्रह नंबर, मौर्य साम्राज्य का केंद्रीय न्यायालय कहाँ स्थित थी? तो इसका केंद्रीय न्यायालय जो स्थित था वो देखिए पाटलिपुत्रा में था। बी करेक्ट हो जाएगा। नंबर सिक्सटीन, अशोक ने अपने धम्म यात्रा के अंतर्गत सबसे पहले किस जगह की यात्रा की? तो इसने सबसे पहले देखिए बोध गया का यात्रा इसने किया था अशोक ने अपने धम्म यात्रा के दौरान, तो बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सत्रह, शेरशाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला किसको कहा जाता है, कहाँ था? तो इसका प्रशासनिक प्रयोगशाला जो है देखिए ये सासाराम में था। बी हमारा सही हो जाएगा। नंबर एटीन देखते हैं, देखिए अठारह सौ चौंसठ के अंबाला के मुकदमे में पटना के बहावियों के वकील कौन थे? तो इनके वकील की बात करें तो ये थे प्लाइडेन। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। और इस मुकदमे में तीन पटना के बहावियों को मृत्युदंड हुआ था और शेष आठ को आजीवन काला पानी की सजा हुई थी, यानी कि टोटल ग्यारह जन थे इसमें, है ना। लेकिन बाद में उनके मृत्युदंड को आजीवन काला पानी की सजा में फिर कन्वर्ट कर दिया गया था। नंबर नाइनटीन, बिहार के प्रतिनिधि सर्वप्रथम किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मेलन में भाग लिए थे? तो ये लोग भाग लिए थे देखिए अठारह सौ सत्तासी में सबसे पहले। ए सही हो जाएगा। नंबर बीस, भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? देखिए ये हुआ था ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को। ए वाला यहाँ सही हो जाएगा, जिसमें सात छात्र जो हैं शहीद हो गए थे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, क्या बोल रहा है देखिए, बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? तो प्रथम सत्याग्रही व्यक्तिगत सत्याग्रह की अगर हम बात करें बिहार में गाइस ये थे श्री कृष्ण सिंह जी, ठीक है। और दूसरे सत्याग्रही की अगर बात करें तो श्री अनुग्रह नारायण सिंह हो जाएगा दूसरा, लेकिन पहला का पूछ रहा है तो हमारा बी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। बाईस देखते हैं क्या बोल रहा है, अखिल भारतीय किसान सभा की प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? इसके प्रथम सत्र की अध्यक्षता किया था देखिए स्वामी सहजानंद ने। ए करेक्ट होगा। नंबर तेईस, भारतीय अर्थव्यवस्था से है, इकोनॉमी से क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है। तेईस वाला है, वर्ष 2020-21 में देश में सकल राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना था? तो ये गाइस था, अगर हम बात कर ले इसकी तो 3.5 परसेंट। चौबीस नंबर, 2020-21 में भारत का प्राथमिक घाटा जीडीपी का कितना था? तो प्राथमिक घाटा जीडीपी की बात कर ले तो देखिए 2.7 परसेंट हो जाएगा, ए वाला करेक्ट होगा। 25 देखिए भारत का सकल घरेलू उत्पाद के अनुपात में विदेशी ऋण सितंबर 2020 में कितना था? तो अगर हम बात करें सितंबर 2020 में गाइस तो ये था 21.6 परसेंट, तो बी वाला एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नंबर 26, सितंबर 2020 के अंत तक भारत पर कुल विदेशी कर्ज कितना था? तो भारत पे सितंबर 2020 के लास्ट तक जो कर्ज है वो देखिए पाँच सौ छप्पन दो बिलियन यूएस डॉलर था, ठीक है ना। तो सी हमारा यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। 27 देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए वर्ष 2019-20 में कुल खाद्यान्न उत्पादन खादान का उत्पादन कितना हुआ है? तो इसका उत्पादन की बात करें तो देखिए दो सौ छियानवे दशमलव पैंसठ मिलियन टन हुआ है, ए करेक्ट हो जाएगा। 28, किस बजट में किसान क्रेडिट कार्ड में पशुपालन क्षेत्र को भी सम्मिलित करा गया है? तो ये सम्मिलित किया गया है देखिए फरवरी 2020 में, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फरवरी 2020 के बजट में किसान क्रेडिट कार्ड में पशुपालन क्षेत्र को भी शामिल करने की घोषणा के बाद मिल्क कोऑपरेटिव और मिल्क उत्पादन कंपनियों को लगभग डेढ़ करोड़ किसानों को जो है इससे प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर भारत पैकेट के अधीन क्रेडिट कार्ड का लाभ मिल सकेगा। ठीक है, 29 देखिए वर्ष 2019-20 में भारत में अभी तक सबसे अधिक मछली उत्पादन हुआ है। कुल मछली उत्पादन कितना हुआ है? देखिए टोटल मछली का प्रोडक्शन जो हुआ है 14.6 मिलियन टन के आसपास हुआ है, सी करेक्ट होगा। 30, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में हुई है? तो ये हुई है देखिए पांचवी पंचवर्षीय योजना में, पंचम बोल लीजिए, तो सी वाला सही होगा। 31, राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच वन कहाँ है? तो देखिए एन एच वन की अगर हम बात करें ये दिल्ली और अमृतसर के बीच में लाई करता है, तो ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, जिसे शेरशाह सूरी मार्ग भी कहा जाता है। ठीक है, 32, एपिकल्चर का संबंध क्या है, किससे है? एपिकल्चर का संबंध जो है देखिए ये मधुमक्खी पालन और शहद उत्पादन से इसका संबंध है, ए सही हो जाएगा। नंबर 33 देखते हैं, निम्न में से कौन अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आती है? तो अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत जो है देखिए परिवहन जो इसमें नहीं आती है, बी वाला करेक्ट हो जाएगा। परिवहन अर्थ अर्थव्यवस्था में जो है थर्ड सेक्टर के अंतर्गत आता है। ठीक है, 34, राउरकेला इस्पात कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना काल में हुआ है? तो इसका योजना, इसका जो स्थापना हुआ है अगर हम बात कर ले देखिए दूसरा पंचवर्षीय योजना काल में हुआ है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा 35, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग का प्रावधान है? तो इसमें वित्त आयोग का जो प्रावधान की बात करें तो ये देखिए आर्टिकल 280 में जो है ना वित्त आयोग का जो है यहाँ पे, ठीक है, वित्त आयोग का प्रावधान है आर्टिकल 280 में। चलिए नंबर 36 क्या बोल रहा है देखिए, अब यहाँ से विविध का हमारा क्वेश्चन आता है। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धि दिवस, बुद्धि या वृद्धि बोलिए यहाँ पे, दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइज इसकी अगर हम करेक्ट आंसर की बात कर ले तो ये मनाया जाता है हर साल 1 अक्टूबर को, ए वन वाला करेक्ट हो जाएगा। 37, विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है? देखिए विश्व युवा दिवस हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है, तो हमारा बी वाला सही होगा। 38, आसियान की स्थापना हुई कब? देखिए आसियान की स्थापना की अगर हम बात कर लें, इसकी स्थापना हुई है 1967 में, ठीक है ना, 1967 में इसका स्थापना हुआ है और इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है। उनचालीस, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय जो है गाइस देखिए लंदन में है, बी करेक्ट हो जाएगा। नंबर 40, इंटरप्रेटर ऑफ मेलाडिस के लेखक कौन है? देखिए इंटरप्रेटर ऑफ मेलाडिस के जो लेखक हैं वो झुम्पा लाहिड़ी जी हैं, ए हमारा यहाँ सही होगा।
41, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है कहाँ पे? देखिए ये जो संस्थान है ये करनाल में है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। करनाल कहाँ है? तो देखिए ये हरियाणा में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं सामान्य विज्ञान। अब यहाँ से हमारे साइंस के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। हीरा का खनिजीय बनावट क्या है? देखिए हीरे का जो खनिजीय बनावट की बात करें तो ये कार्बनिक रूप है, है ना, कार्बन का जो ये स्वरूप है, तो हमारा ए वाला करेक्ट हो जाएगा। 43, उन शराब त्रा त्रासदियों में जिनके परिणाम स्वरूप अंधता आदि होती है, हानिकारक पदार्थ क्या होता है इसमें? तो इसमें हानिकारक पदार्थ देखिए मेथिल अल्कोहल होता है, डी सही हो जाएगा। 44, इनमें से कौन एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? देखिए इनमें जो प्राकृतिक बहुलक की बात करें जो नहीं है, नाइलॉन इसमें प्राकृतिक बहुलक नहीं है, ए वाला सही हो जाएगा। 45, दूध किस बैक्टीरिया की वजह से खराब होता है? देखिए दूध जो है ना ये लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया की वजह से ये खराब होता है, तो ए हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नंबर 46 देखते हैं, प्रतिवर्ष 5 लाख भारतीय एक रोग से मरते हैं, इसकी पहचान करना है। इसकी पहचान देखिए छः रोग से जो है ना हर साल 5 लाख भारतीय मर जाते हैं। छः रोग माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है जीवाणु के वजह से ये फैलता है और ये रोग फेफड़े को प्रभावित करता है। 47, जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम जो है हम देखिए सेकंड द्वितीय उपभोक्ता हम लोग बन जाते हैं, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। 48, अपमार्जक यानी डिटर्जेंट क्या है? देखिए डिटर्जेंट की बात कर लें गाइस तो डिटर्जेंट जो है ना एक शोधन अभी करता है, तो डी सही होगा। 49, आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? देखिए आर्कियोप्टेरिक्स जो है ये जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी हुआ करता था आर्कियोप्टेरिक्स, ठीक है, ये हमारा यहाँ सही हो जाएगा। नंबर 50, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है? देखिए इनमें जो कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो भाई देखिए चावल जो है ना एकदम प्योर कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 51, निम्नलिखित में से सबसे पुराना धातु कौन सा है? इसमें सबसे पुराना धातु जो है देखिए प्लेटिनम हो जाएगा, तो डी वाला सही है हमारा। बावन, देखिए स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, ठीक है, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, क्या इसमें मिला होता है? तो स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, इसमें मिला होता है देखिए निकेल, क्रोमियम और कार्बन, ठीक है ना, निकेल, क्रोमियम और कार्बन तीनों मिले होते हैं, तो यहाँ ऑप्शन में तीनों है ही नहीं है, इसलिए हमारा ई हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं, ये तीनों का मिक्सचर होता है वो, ठीक है। 53, टूटी हुई हड्डी की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग होता है, यह है क्या? तो ये जो है देखिए जिप्सम होता है ये, ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस जल में घुलकर जिप्सम में परिवर्तित हो जाता है, जिसका प्रयोग टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने आदि में करा जाता है। अब देखते हैं हम लोग चौवन नंबर, प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो है सूत्र यहाँ बताना है, क्या होता है इसका सूत्र? गाइस इसका सूत्र होता है C S O four one by two H two O, ठीक है, ये इसका सूत्र होता है, तो बी वाला हमारा सही हो जाएगा। नंबर पचपन देखते हैं क्या बोल रहा है, देखिए नंबर पचपन में हमारे बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल किसके सिरके में उपस्थित होता है। देखिए सिरके में जो अम्ल उपस्थित होता है वो होता है देखिए एसिडिक एसिड, तो डी सही हो जाएगा, ठीक है। सिरका जो है ये उपस्थित इसमें रहता है एसिडिक एसिड, और इसका उपयोग विलयन के रूप में एसीटोन बनाने में और खट्टे पदार्थ में किया जाता है, ठीक है। चलिए छप्पन नंबर, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है कैसे? देखिए सूर्य पे जो ऊर्जा का निर्माण होता है वो नाभिकीय संलयन के वजह से होता है, बी करेक्ट होगा। संतावन, स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है क्या? देखिए स्टील की जब कठोरता अगर उसमें प्रदान करना हो तो उसमें जो है ना क्रोमियम की मात्रा बढ़ानी होगी, तब जो है स्टील में कठोरता और बढ़ेगी, ठीक है। अंठावन, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है कैसे, किसमें? देखिए इसका जो प्रयोग होता है वो रंगीन पदार्थों के प्रभाजी आसवन में होता है, तो सी वाला हमारा सही हो जाएगा। 59 देखते हैं, घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं, ऐसा क्यों? तो इसमें देखिए ये ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं, इस वजह से दाब मापक इसमें नहीं प्रदान किए जाते हैं, तो डी हमारा सही हो जाएगा। साठ नंबर, दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है, दूध का जो प्रोटीन होता है उसको पचाने वाला जो एंजाइम है वो है देखिए रेनिन, बी करेक्ट होगा। इकसठ, फेरोमोन्स कहाँ पाया जाता है? देखिए फेरोमोन्स जो है ना गाइस ये कीटों में पाया जाता है, ठीक है, सी वाला सही होगा। बासठ नंबर देखिए क्या बोल रहा है, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं, रीज़न क्या है इसका? देखिए इसका मेन रीज़न है वहाँ गुरुत्व नहीं होता है, बी करेक्ट हो जाएगा। तिरसठ, प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सी है? इसमें सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश की बात करें, देखिए लाल प्रकाश में सर्वाधिक क्रियाशील है, ए वाला सही होगा। चौंसठ, कच्चे फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग होता है? तो कच्चे फलों को पकाने के लिए देखिए हम लोग एसिटिलीन का यूज़ करते हैं, तो डी यहाँ सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी फाइव, देखिए पौधे के विकास के लिए आवश्यक नहीं है क्या? तो पौधे के विकास के लिए जो है देखिए सोडियम आवश्यक नहीं है, ध्यान रखिएगा इस बात का। बाकी मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम की काफ़ी ज़रूरत होती है। सिक्सटी सिक्स, ध्वनि प्रदूषण स्तर की यूनिट क्या होती है? तो इसकी यूनिट जो है देखिए डेसिबल होती है, ठीक, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नंबर सिक्सटी सेवन गाइस देखिए यहाँ से मैथ्स के हमारे कुछ क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, मैं आंसर बताऊंगा, आप लोग स्क्रीनशॉट लेके जरूर जरूर खुद से सॉल्व करें, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन का करेक्ट आंसर जो हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, पाँच नंबर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अड़सठ, एक आयताकार मैदान की लंबाई 25 मीटर तथा चौड़ाई 15 मीटर है। इस मैदान में लंबाई तथा चौड़ाई के समानांतर ठीक बीच में 2 मीटर चौड़ी सड़कें बनी है। मैदान के शेष भाग में घास उगाई गई, घास लगे हुए भाग का क्षेत्रफल कितना होता है? देखिए इसका क्षेत्रफल की बात करें तो ये हो जाएगा दो सौ निन्यानवे मीटर, डी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटी नाइन, वर्ष दो हज़ार छः से वर्ष दो हज़ार सात में इस परीक्षा में बैठने वाले छात्रों की संख्या में कितने प्रतिशत गिरावट आई है? ठीक है, यहाँ पे ओके, वर्ष दो हज़ार छः से दो हज़ार सात तक में यहाँ पे कोई डाटा दिया ही नहीं गया है, हम्म, कोई डाटा है ही नहीं। खैर इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं आपको बता दूं तो इसका आंसर हो जाएगा ए thirty three one by three percent. सत्तर नंबर देखते हैं, एक सिक्का 9.8 मीटर सेकंड के वेग से ज़मीन के ज़मीन से ऊपर उछाला जाता है, तब यह निम्न ऊंचाई तक उठेगा। कहाँ तक ये उठेगा भाई? ये उठेगा देखिए 4.9 मीटर तक, सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं 71। देखिए 71 का जो हमारा करेक्ट यहाँ आंसर हो जाएगा, बात कर लें 71 का करेक्ट आंसर हो जाएगा five whole five by twelve. बहत्तर नंबर, इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा देखिए ए हो जाएगा 1। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग 73। 73 में देखिए बोल रहा है दो विद्यार्थी किसी परीक्षा में बैठे, इनमें से एक ने दूसरे से 9 अंक अधिक प्राप्त किए तथा उसके प्राप्तांक दोनों के अंकों के योग के 56% के बराबर थे। उनके द्वारा प्राप्त किए गए अंक की बात कर लें तो ये जो अंक हो जाएगा 33 और 42 हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा 74। क्या बोल रहा है देखिए, यदि वृत्त की त्रिज्या को एक इकाई बढ़ा दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल दोगुना हो जाता है, वृत्त की त्रिज्या क्या है? तो वृत्त की जो त्रिज्या जो है देखिए रूट टू प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, 75, समबाहु के प्रत्येक अंतःकोण की माप ज्ञात करें यदि भुजाओं की संख्या 10 हो। देखिए इसमें जो अंतःकोणों की माप जो ज्ञात होगा तो इसमें देखिए भुजाओं की जो संख्या हो जाएगी 144। ठीक है, तो ए वाला हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 76, आलू की कीमत 50% यानी 50% की वृद्धि हुई है आलू की कीमत में। आलू पर वह उतना ही रखने के लिए उपभोग में कमी करने का प्रतिशत क्या होगा? तो इसमें कमी करने का जो प्रतिशत होगा देखिए वो thirty three one by thirty three whole one by three percent हो जाएगा। चलिए यहाँ से हमारा भारतीय राज्य व्यवस्था यानी पॉलिटी क्वेश्चन स्टार्ट होता है। 77 नंबर, किस संविधान संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का एक राज्य बनाया गया? तो ये राज्य बनाया गया देखिए 36वां संविधान संशोधन के द्वारा, तो बी वाला सही हो जाएगा। 78, ये एक्चुअली हुआ कब था ये भी मैं बता दूं, देखिए 1975 में ये संशोधन हुआ था, ध्यान रखिएगा इस बात को। ठीक है, इसके अंतर्गत सिक्किम को भारतीय संघ का पूर्ण सदस्य और संविधान की प्रथम अनुसूची में शामिल करने और सिक्किम राज्य के सभी लोकसभा में एक एक स्थान देने के लिए यह अधिनियमित बनाया गया था। 78, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? प्रथम संशोधन भाई साहब 1951 में हुआ था, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। प्रथम संशोधन जो है आर्टिकल 31 ए और 31 बी को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित कर लिया गया और स्वतंत्रता, समानता और संपत्ति संबंधी मौलिक अधिकारों को लागू किए जाने संबंध कुछ व्यवहारिक कठिनाइयों को समाप्त करने का प्रयास करा गया था इसमें। ठीक है, चलिए 79, भारत की संचित निधि से धन का व्यय निम्नलिखित में से किस मध्य माध्यम से लिया जाता है जा सकता है? तो ये जो है देखिए संसद की अनुमति से लिया जाता है, डी करेक्ट हो जाएगा। 80, निम्नलिखित में से कहाँ विधानसभा है? देखिए इसमें विधानसभा है वो पुडुचेरी में है, सी वाला सही हो जाता है हमारा।
इक्यासी नंबर, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी संस्था प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण है? तो ये जो संस्था है वो है देखिए ग्राम सभा, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का ये एग्जाम्पल है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। बिरासी देखते हैं, नवगठित नीति आयोग का लक्ष्य जो है, एक लक्ष्य क्या है? तो इसमें जो एक लक्ष्य की बात कर ले तो ये सहकारी संघवाद का इनका एक मेन लक्ष्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है 83 हमारा, नीति आयोग से संबंधित गवर्निंग काउंसिल में कौन सम्मिलित होते हैं? इसमें जो सम्मिलित होने की बात करें तो देखिए राज्यों के मुख्यमंत्री और संघीय क्षेत्रों के उपराज्यपाल होते हैं, बी करेक्ट हो जाएगा। 84 देख लेते हैं, देखिए संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है किसको? देखिए ये लोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन जो है संघ लोक सेवा आयोग, और इसकी हम बात करें तो ये राष्ट्रपति साहब को ये सौंपते हैं, बी करेक्ट होगा। 85 अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा तथा राज्यसभा सभाओं में सीटों का आरक्षण को 2030 तक किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है देखिए पंचानबेवां संविधान संशोधन, ठीक है ना। इसके द्वारा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा और राज्यसभा विधानसभाओं में 25 जनवरी 2030 तक के लिए जो है सीटों का आरक्षण बढ़ाने का प्रावधान कर दिया गया है। भारत का इतिहास का और संस्कृति से यहाँ से हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होता है, क्वेश्चन नंबर 86 से। चलिए 86, अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण किस मराठा पेशवा के समय हुआ था? देखिए इसका आक्रमण जो है बालाजी बाजीराव के टाइम में हुआ था, बी वाला हमारा सही हो जाएगा। 87 इंडियन मिरर के लेखक कौन है? देखिए इसके लेखक जो हैं द्वारकानाथ टैगोर जी हैं, ए एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 88 मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? देखिए मुस्लिम लीग के द्वारा मुक्ति दिवस जो है ये 22 दिसंबर 1939 को मनाया गया था, ठीक है। कांग्रेस के मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने के बाद इन्होंने बहुत ज़्यादा खुशी मनाया और इस देश में इस चक्कर में उन्होंने इस दिन को मुक्ति दिवस कह के पुकारा। 89 रंपा विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? देखिए रंपा विद्रोह का नेतृत्व किया था सीताराम राजू ने, डी सही होगा। 81 देखते हैं, सॉरी 90 देखते हैं। 1947 में राष्ट्रीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना किसने किया? देखिए इसकी स्थापना की बात करें तो ये करा था वल्लभ भाई पटेल ने, राष्ट्रीय ट्रेड यूनियन का स्थापना, ठीक है। 91 लियाकत अली ने 1857 के विद्रोह का नेतृत्व किया था, तो उन्होंने ये जो विद्रोह का नेतृत्व जो किया था इन्होंने इलाहाबाद से किया था लियाकत अली ने। अठारह सौ इक्यावन में विद्रोह में जो है अठारह सौ सत्तावन या सॉरी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किया था, जिसे अठारह सौ अंठावन में कर्नल नील ने दबा दिया था, ठीक है। 92 दयानंद सरस्वती के गुरु कौन थे? देखिए दयानंद सरस्वती के गुरु का नाम जो है वो था विरजानंद जी, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। 93 किस युद्ध का मुगल सेनापति स्वयं अकबर था? तो अकबर जो है देखिए इसने मेवाड़ के युद्ध का स्वयं सेनापतित्व करा था, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये युद्ध जो है देखिए 1568 में लड़ा गया था।
चौरानवे, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? देखिए पानीपत का जो द्वितीय युद्ध है ये हुआ था 10 दिसंबर 1526 को। तो बी सॉरी एक्सट्रीमली सॉरी 5 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन छप्पन को, मैंने 26 बोला है यहाँ पे, एक्सट्रीमली सॉरी, ए हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। पानीपत का सेकेंड वॉर जो है 5 नवंबर 1556 को हेमू और मुगल सेनापति बैरम खां के बीच में हुआ था, ठीक है। पंचानवे, त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेने वाले वंश नहीं थे कौन? तो इसमें जो वंश नहीं थे वो चालुक्य वंश नहीं थे। त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार ने, ठीक है, डी सही हो जाएगा। 96 देखिए, मगध के हर एक वंश का वह शासक जिसे दर्शक भी कहा गया है, कौन है वो? तो वो शासक था देखिए नागदशक, ठीक है, सी हमारा सही हो जाएगा। हर एक वंश का अंतिम शासक नागदशक था जिसे दर्शक भी कहा गया हुआ है। 97, चेदी महाजनपद की राजधानी थी, कौन से महाजनपद की? तो देखिए ये चेदी जो है अगर हम बात करें तो ये जो है ना देखिए शक्तिमती, शक्तिमती जो है महाजनपद की राजधानी थी। बुंदेलखंड के क्षेत्र में स्थित चेदी महाजनपद की राजधानी शक्तिमती थी और शिशुपाल यहाँ का शासक रहा हुआ था। 98, All India Trade Union Congress का प्रथम अध्यक्ष कौन था? देखिए इसका प्रथम अध्यक्ष की बात करें तो ये थे लाला लाजपत राय, ए करेक्ट होगा। 99, अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना बम्बई में किस वर्ष हुआ? तो देखिए इसकी स्थापना हुआ था बम्बई में 1920 में, बी वाला सही हो जाएगा। नंबर 100, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है किससे? देखिए ये संबंधित है वॉरेन हेस्टिंग्स से, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति, ठीक है, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 101, देखिए अंग्रेजों ने भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस से चलने वाली इनफील्ड राइफल कब शामिल की? तो इन्होंने इनफील्ड राइफल जो है देखिए ये दिसंबर 1856 में शामिल करा और उसके जस्ट एक साल बाद नाइनटीन, एटीन फिफ्टी सेवन का रिवॉल्ट हो गया था मंगल पांडे के द्वारा। 102, देवबंद का वह विद्वान जिसने, जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, कौन था वो? उसकी अगर हम बात कर ले गाइस तो वो था देखिए अब्दुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, सॉरी, डी हमारा सही होगा। 103, अनुशीलन समिति थी, देखिए अनुशीलन समिति जो है ना एक क्रांतिकारी संगठन थी, ए हमारा यहाँ सही हो जाएगा। 104, अवंती महाजनपद की राजधानी कौन थी? देखिए इसकी महा अवंती महाजनपद दो भागों में बटा हुआ था, सबसे पहले समझ लीजिए। उत्तरी क्षेत्र जो था जिसकी राजधानी उज्जैनी थी और दक्षिणी क्षेत्र का राजधानी माहिष्मती था, ठीक है। तो उज्जैनी माहिष्मती ये दोनों ही हो जाएगा दो अलग अलग पार्ट्स में, तो ई वाला हमारा सही हो जाएगा, एक से अधिक, ठीक।
105, 19वीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलन ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया? तो इसने आकर्षित किया था, देखिए अगर हम बात कर लें तो बुद्धिजीवियों को, नगरीय उच्च जातियों को और उदार रजवाड़ों को, ठीक है ना। तो हमारा डी वाला यहाँ पे कोट सही हो जाता है। नेक्स्ट 106, किसने 1873 ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना करी? तो इसकी स्थापना किया था देखिए ज्योतिबा फुले ने, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 107, निम्नलिखित वर्गों में से किसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में भाग नहीं लिया? देखिए इसमें जो भाग नहीं लिया अगर हम बात कर लें तो साहूकार और जमींदार, ये दो जनों ने भाग इसमें नहीं लिया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, तो डी वाला हमारा सही हो जाता है। 108, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी है? देखिए जो षड्यंत्र की संज्ञा दी है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को, वो सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने ये बात बोला हुआ है। ए हमारा जो है यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 109 देखते हैं, देखिए तोलकापियन ग्रंथ संबंधित है किससे? देखिए तोला तोलकापियन ग्रंथ जो है इसका रिलेशन की अगर हम बात करें, ये व्याकरण एवं काव्य से इसका रिलेशन है, तो डी वाला हमारा करेक्ट हो जाएगा। द्वितीय संगम में व्याकरण का प्रसिद्ध ग्रंथ हुआ करता था तोलाकपियम, जिसको लिखा गया था, जिसके लेखक थे तोलकापियर, ठीक है, और यह तमिल भाषा का प्राचीनतम ग्रंथ है। तो ध्यान रखिएगा तोलकापियम जो है यह व्याकरण का प्रसिद्ध ग्रंथ था है। 110, सिंधु सभ्यता संबंधित है किससे? देखिए ये संबंधित है आर्द्र ऐतिहासिक काल से, ठीक है, ये हमारा सही हो जाएगा। 111 देखते हैं, निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? देखिए भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था विंस्टन चर्चिल ने, ठीक है, ब्रिटेन के ये प्रधानमंत्री थे विंस्टन चर्चिल, इन्हीं के सरकार में क्रिप्स मिशन जो है स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में भारत में आया था। 112, भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी? ये योजना सामने रखी थी देखिए पंजाब ने, ए सही हो जाएगा। यहाँ से हमारा ज्योग्राफी क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। 13, मास्टर ऑफ गॉड्स ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? देखिए मास्टर ऑफ गॉड्स कहा जाता है बृहस्पति को, यानी कि जुपिटर को, ठीक है, तो डी हमारा बिल्कुल ही सही हो जाता है। 114, एकांगुआ ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? देखिए एकांगुआ ज्वालामुखी जो है गाइस ये चिली में है, ए हमारा यहाँ पे सही होगा। 115, भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? भारत की जो सर्वोच्च पर्वत चोटी है वो बात कर लें तो देखिए गॉडविन ऑस्टिन है इंडिया में, ठीक है, तो सी हमारा कनेक्ट हो जाएगा। ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, जिसको माउंट के टू भी कहा जाता है, गॉडविन ऑस्टिन के भी नाम से जाना जाता है, और भारत का सर्वश्रेष्ठ ऊंचा पर्वत शिखर है ये। 116, गारो जनजाति जो है ये बेसिकली अगर इनकी हम बात कर ले तो ये मेघालय में निवास करती है, मेघालय एरिया में पाई जाती है। 117, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ, देखिए शिवालिक श्रेणी का जो निर्माण हुआ है ये केनोजोइक में काल में हुआ है, डी सही हो जाएगा।
118 देखिए भाखड़ नागल एक संयुक्त परियोजना है। देखिए भाखड़ नागल की हम बात कर लें तो ये संयुक्त परियोजना है हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की, इस तीनों ही स्टेट्स की भाखड़ नागल, ठीक है। तो हमारा ए वाला सही हो जाएगा। 119 देखते हैं क्या है, कावेरी जल विवाद देखिए किन किन राज्यों के बीच में है, तो ये जल विवाद जो है ना देखिए कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है, सी सही हो जाएगा। 120 रेगुर नाम है किसका? देखिए रेगुर जो नाम है, रेगुर नाम है काली मिट्टी का, ठीक है। भारत की स्थानीय मिट्टी में जो है काली मिट्टी सबसे अलग दिखाई देती है, इसे रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है, ठीक। चलिए 121, भारत में सबसे अधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन करता है देखिए यूपी अपना, सी सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन करता है, देश के कुल गेहूं उत्पादन में 34% गेहूं अकेले यूपी पैदा करता है। 122, पोंग बांध किस नदी पर स्थित है? देखिए पोंग बांध जो है ना ये स्थित अगर हम बात करें तो गाइज ये है व्यास नदी के ऊपर में, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में है पोंग बांध। नेक्स्ट 123, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? देखिए भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय जो है ये GBPAU Pantnagar में है, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये 1960 में इसकी स्थापना जो है हुई थी, ध्यान रखिए। 124, निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा एवं भागीरथी का संगम होता है? इनका संगम होता है देखिए देवप्रयाग में, ठीक है। देवप्रयाग जो कि उत्तराखंड में स्थित है और एक नगर और पवित्र तीर्थ स्थान के भी नाम से इसको जाना जाता है। 75, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी है? देखिए जो नदियां की बात कर ले तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी जो है सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती हैं, सी करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ से हमारा Current Affairs से क्वेश्चन स्टार्ट होता है समसामयिकी की 126। देखिए 12 मार्च 2021 को किसने अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से आज़ाद आज़ादी का अमृत महोत्सव इंडिया एट 75 हेतु गतिविधियों का उद्घाटन किया? इसका उद्घाटन किया है देखिए श्री नरेंद्र मोदी जी ने। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए 15 अगस्त 2023 तक ये चलेगा, इसका ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट 127, देखिए ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों की श्रेणी में कौन सा शहर शीर्ष स्थान मिला है? तो इसमें शीर्ष स्थान मिला देखिए शिमला को, ठीक है, छोटे शहरों में 10 लाख से कम आबादी वालों में, ए करेक्ट हो जाएगा। 128, नोवाक जोकोविच ने फाइनल में किसे हराकर फ्रेंच ओपन जीता? तो फाइनल में इन्होंने हराया था देखिए स्टेफा स्टेफानोस सिसिपास को, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अच्छा नोवाक जोकोविच के बारे में पूछता है कि ये कहाँ से हैं? देखिए सर्बिया के निवासी हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक सौ उनतीस, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का महिला एकल विजेता कौन है? देखिए इसके जो महिला एकल विजेता जो है वो है नाओमी ओसाका, ए करेक्ट हो जाएगा। 130, नेक्स्ट देखिए French Open 2020 grand slam lawn tennis के महिला एकल विजेता कौन है? देखिए फ्रेंच ओपन में जो महिला एकल विजेता है वो है बारबोरा क्राजिकोवा, डी हमारा सही हो जाएगा। 131 फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? देखिए गाइस ये आयोजित होना है इंडिया में अपने, ए वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 132 कोविड 19 से निपटने हेतु किस राज्य में मिशन फतेह 2.0 संचालित किया जा रहा है? यह संचालित किया जा रहा है देखिए पंजाब के अंदर में, सी एब्सोल्यूट करेक्ट होगा। 134 मई 2021 में कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए एक अखिल भारतीय अभियान यंग वॉरियर का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया है? देखिए इसका प्रारंभ जो है ये हुआ है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा, तो बी सही हो जाएगा। 134 जून 2021 में संपन्न हुई 44वीं जीएसटी परिषद की कोविड 19 राहत एवं प्रबंधन में इस्तेमाल हो रहे विशेष सामानों पर जीएसटी दरों में कब तक कटौती करने की सिफारिश की गई है? देखिए इसकी सिफारिश जो है अगर हम बात कर ले 30 सितंबर 2021 तक के लिए की गई है, तो बी वाला सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं 135 15 से 18 जून 2021 के मध्य वैश्विक योग सम्मेलन 2021 का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजन किया गया। इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया? देखिए इसका आयोजन जो है ये देखिए मोक्षायतन योग संस्थान द्वारा करा गया है, तो बी वाला हमारा सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं 136 16 जून 2021 को किस देश की अध्यक्षता में 18वीं आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक प्लस 2021 वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संपन्न हुआ? तो इस ये जो बैठक संपन्न की बात कर ले तो ये हुआ देखिए ब्रुनई में, तो हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 137 देखिए लोकसभा टीवी व राज्यसभा टीवी के विलय के बाद अब इसे क्या नाम दिया गया है? तो इसको गाइस देखिए संसद टीवी अब नाम दिया गया है, बी सही हो जाएगा। रवि कपूर इसके पहले सीईओ है, ठीक है। 138 निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए तथा सही कूट का चयन कीजिए, अंकित कीजिए। 138 की हम बात कर ले देखिए तो 138 में देखिए सबसे पहले श्री बाहुबली अहिम सादिक विजयम, तो इसका जो करेक्ट वाला हमारा हो जाएगा ये देखिए ये इनका कूट हो जाएगा वीरप्पा मोइली से, ठीक है। अनंतवर्त ये बकुला घसवाने हो जाएंगे। टोकरी में दिगंधर थेरीगाथा ये अनामिका हो जाएंगी। और अगर हम बात कर ले देखिए द मोमेंट ऑफ लिफ्ट ये मिलिंडा गेट्स हो जाएगा, तो हमारा बी वाला जो है सही कूट बैठता है। आगे बढ़ते हैं एक सौ उनचालीस हाल ही में किस भारतीय राज्य ने स्थानीय लोगों के लिए 75% निजी नौकरियों को आरक्षित करने के लिए विधेयक को स्वीकृति प्रदान की है? तो ये स्वीकृति प्रदान किया है देखिए हरियाणा ने, ठीक है, बी वाला सही होगा। 140 मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा करी है? तो उन्होंने इसका नाम देखिए नर्मदापुरम रख दिया है, सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं एक सौ इकतालीस, देखिए फरवरी 2021 में किस सुंदरी ने वर्ष 2021 की फेमिना मिस इंडिया का खिताब अपने नाम किया है? तो इन्होंने जो अपना नाम, जो ये जो है, ये इनका नाम है मनासा वाराणसी, इन्होंने ही जो है ना फेमिना मिस इंडिया सुंदरी ये बनी है 2021 में। 142 देखते हैं। देखिए अनामिका के किस सॉरी अमेरिका के किस राष्ट्रपति के विरुद्ध उसके कार्यकाल में दो बार महाभियोग का सामना करना पड़ा? तो ये सामना करना पड़ा है देखिए डोनाल्ड ट्रंप को, सी सही हो जाएगा। 143, यूरोप का वह कौन सा देश है जिसे 1 जनवरी 2021 से यूरोपीय संघ ईयू से औपचारिक रूप से लागू किया गया? तो ये लागू किया गया है देखिए ब्रिटेन से, बी सही हो जाएगा। 144, जो बाइडेन अमेरिका के राष्ट्रपति के रूप में इनका क्रम क्या है? देखिए इनका क्रम जो है छियालीसवां है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। 145 देखते हैं, किस फिल्म अभिनेता को वर्ष 2019 के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार देने की घोषणा करी गई है? तो ये घोषणा किया गया है देखिए फिल्मकार रजनीकांत को ये मिलने वाला है, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 146, चार बार ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली पहली महिला टेनिस खिलाड़ी कौन है? तो ये खिलाड़ी हैं सानिया मिर्जा, ए करेक्ट होगा। 147, केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड यानी सीबीएफसी के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष जो है वो है देखिए प्रसून जोशी, बी हमारा यहाँ सही हो जाता है। 148, विश्व आर्थिक मंच द्वारा 20 अप्रैल 2021 को जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2021 को भारत का स्थान इसमें क्या है? देखिए यहाँ जो भारत का स्थान है वो देखिए 87th है, डी सही होगा। एक सौ उनचास, विश्व आर्थिक मंच 20 अप्रैल 2021 को जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2021 में प्रथम स्थान पर कौन है? देखिए हम जो प्रथम स्थान पर है बात करें तो ये है स्वीडन, बी एब्सोल्यूट करेक्ट होगा। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 150 सेट नंबर 5 से। 11 मई 2021 को विश्व खाद्य पुरस्कार किसे दिया गया? तो गाइज ये जो पुरस्कार मिला है डॉक्टर शकुंतला सिंह थिलंडस्टेड को मिला है, तो बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज ये था हमारा Dr Rajnesh Kumar के इस Practice Set बुक में से सेट नंबर 5। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Till then take care, bye bye and God bless you all.